ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? बहुत स्वागत है आपके अपने ही चैनल इंस्पिरेशन ऑफ Prerna में।
अक्षय तृतीया का शुभ दिन, माता लक्ष्मी को प्रसन्न करने का शुभ दिन, अपने घर में माता लक्ष्मी को स्थायी रूप से स्थापित करने का शुभ दिन आने वाला है। जी हाँ, वर्ष 2022 में 3 मई को अक्षय तृतीया का बहुत ही शुभ पावन दिन इस बार शुभ संयोग में पड़ रहा है। इस दिन माता लक्ष्मी की थोड़ी सी पूजा करने से वो प्रसन्न हो जाती हैं और यकीन मानिए दोस्तों, अक्षय तृतीया का दिन माता लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए दिवाली से भी ज़्यादा शुभ संयोग दिन माना जाता है। आज मैं आपको बताऊंगी बहुत ही सरल सी पूजा जो कि आपको अक्षय तृतीया वाले दिन करनी है और आपको रखना है एक कलश अपने घर के मंदिर में और उसमें क्या ऐसी चीज़ डालनी है जिसको डालने से आपके घर की ओर, आपकी ज़िंदगी की ओर खुशियाँ, पैसे चुंबक की तरह खिंची चली आएंगी। तो अक्षय तृतीया के दिन आपको क्या करना है, सबसे पहले मैं आपको बता देती हूँ कि अक्षय तृतीया के दिन पूजा का शुभ मुहूर्त सुबह पाँच बजकर अट्ठारह मिनट से बारह बजकर अट्ठारह मिनट तक रहेगा, दोपहर बारह बजे तक। जी हाँ, ये बहुत ही शुभ अभिजीत मुहूर्त है। वैसे तो अक्षय तृतीया का पूरा ही दिन बहुत शुभ माना जाता है, लेकिन पूजा करने के लिए खास यह मुहूर्त बताया जा रहा है कि ये अति शुभ मुहूर्त है। इसमें छोटी सी पूजा कर लेने से, पूरी श्रद्धा से छोटी सी पूजा कर लेने से माता लक्ष्मी आपसे इतनी प्रसन्न हो जाएंगी कि फिर पूरे साल आपको धन, वैभव, लक्ष्मी की कमी कभी भी नहीं होगी। तो इसके लिए आपको करना क्या है कि सुबह उठकर नहा धोकर सबसे पहले आपको स्वच्छ वस्त्र धारण करने हैं। अगर आपके पास पीले या लाल वस्त्र हों तो उन्हें धारण करें। किसी भी शुभ दिन पर, किसी भी शुभ तिथि पर कभी भी काले नीले रंग के कपड़े नहीं पहनने चाहिए। शुभ रंग माता लक्ष्मी को लाल रंग पसंद है तो लाल रंग के ही कपड़े पहने। इसके बाद अपने घर के मंदिर को बिल्कुल साफ सुथरा कर कर चमका कर सफ़ेद कर दें, क्योंकि माता लक्ष्मी वहीं रहती हैं जहां दरिद्रता नहीं रहती, और जहां दरिद्रता नहीं रहती वहां बिल्कुल सफाई होनी चाहिए। इसी तरह अपनी तुलसी जी के गमले को के आसपास की जगह और गमले को भी बिल्कुल साफ सुथरा करके चमका लें। अक्षय तृतीया के पहले अगर ये काम आप कर लें तो ज़्यादा अच्छा होगा। उसके बाद आपको करना क्या है, आपको अपने घर के मंदिर में एक छोटी सी जगह बनानी है और वहाँ पे आपको थोड़े से चावल रखने हैं। चावलों से अपनी उंगलियों से आप उस पर एक छोटा सा कमल का फूल बना दें। इसे अष्टदल कमल बना बोला जाता है। तो अगर पॉसिबल हो तो आठ कमल की पत्तियां अपनी उंगलियों से चावल के से बना दें। पूरी एकदम एग्जैक्ट डिज़ाइन आना ज़रूरी नहीं है, बस आपको ये पता होना चाहिए कि वो कमल है। और अगर आप ऐसा ना कर पाएँ तो आप कमल का फूल भी ला सकते हैं। अगर कमल का फूल आसानी से ना मिले तो ये बहुत ही आसान विधि है। अष्टदल कमल चावल से बना लें और उसके ऊपर माता लक्ष्मी, भगवान विष्णु और भगवान गणेश को बिठाएं। माता लक्ष्मी, भगवान विष्णु और भगवान गणेश हर एक के मंदिर में ज़रूर होते हैं। मूर्ति हो तो मूर्ति रखिए, फोटो हो तो फोटो रख दीजिए।
इसके बाद आपको करना क्या है कि आपको एक छोटा सा कलश रखना है। जी हाँ, कलश बहुत ही आसानी से बाजार में मिल जाता है। वैशाख मास में पूरे महीने मिट्टी की चीज़ों की पूजा करने का बहुत बड़ा महत्व माना जाता है। तो अगर आपको छोटा सा मिट्टी का कलश मिल जाए तो ये बहुत ही शुभ होगा, और अगर नहीं मिले तो फिर आप स्टील का लोटा या अपने पूजा में इस्तेमाल होने वाला लोटा भी रख सकते हैं। और उसके बाद आपको करना क्या है कि कलश के मुंह पे आपको कलाई नारा से बांध देना है और उसके बाद आपको कलश में शुद्ध जल और उसके बाद थोड़ा सा गंगा जल डालना है। गंगा जल के साथ साथ जो एक विशेष चीज़ आपको अपने कलश में डालनी है वो है थोड़े से जौ। जी हाँ, जौ माता लक्ष्मी को अति प्रिय होते हैं, देवी देवताओं को अति प्रिय होते हैं। शास्त्रों में कलश को स्वर्ण के समान, जौ को स्वर्ण के समान बताया गया है। ऐसी मान्यता है कि जो लोग स्वर्ण नहीं खरीद सकते उन्हें जौ का दान देना चाहिए। ऐसा करने से आपको स्वर्ण दान के बराबर का फल मिलता है। तो आपको डालना है थोड़ा सा जौ और उसके साथ साथ आपको डालना है पीला फूल। पीला फूल समृद्धि का प्रतीक होता है, तो आपको जौ, जिससे कि आपके घर का भंडार भरा रहे, और पीला फूल समृद्धि के लिए आपको कलश में डालना है और माता लक्ष्मी के सामने उस कलश को रख देना है। इसके साथ साथ आपको कलश पर एक सथिया बनाना है। सथिया बनाने के लिए आप किसी भी एक छोटे से बर्तन में शुद्ध जल में थोड़ी सी हल्दी और रोली मिलाकर सथिया बना दें। कलश के साथ साथ आपको अपने मुख्य द्वार पर, अपने पूजा घर में, अपने भंडार घर में और अपने पैसा रखने के स्थान पर भी सथिया बनाना है। सथिया बनाना बहुत ही शुभ माना जाता है। सथिया बनाने से आपके घर में सुख शांति समृद्धि तो रहती ही है, साथ साथ ऐसी मान्यता है, शास्त्रों में ऐसा बताया गया है कि अगर जहाँ जिस भी स्थान पर सथिया बनी होती है उस स्थान पर पॉजिटिव और नेगेटिव एनर्जी जो होती है वो बैलेंस्ड रहती है। उस स्थान पर सकारात्मक और नकारात्मक दोनों ही ऊर्जा जो होती है वो बराबर रहती है। तो सथिया आपको ज़रूर बनाना है। इसके साथ साथ आपको एक घी का शुद्ध दीपक ज़रूर जलाना है और माता लक्ष्मी को फल मिठाई का भोग लगाना है। इसके साथ साथ ऐसी मान्यता है क्योंकि वैशाख का महीना चल रहा है तो माता लक्ष्मी को सत्तू का भोग लगाना अति शुभ माना जाता है। लेकिन अगर आपको सत्तू ना मिले तो आप अपने घर में खीर बनाकर, चावल की खीर बनाकर भी भोग लगा सकते हैं। ऐसी मान्यता है कि चावल की खीर और अगर उसमें शहद और केसर मिला हो तो कहना ही क्या, माता लक्ष्मी को अति प्रिय होती है। इसके बाद आपको माता लक्ष्मी के जो भी मंत्र आते हों वो आपको पूरी श्रद्धा से माता लक्ष्मी के सामने ज़रूर बोलने हैं। इसके बाद आपको भगवान विष्णु, गणेश भगवान का पूजन पूरी श्रद्धा से करना है। पहले गणेश भगवान का पूजन करेंगे, उसके बाद ही माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु का पूजन करेंगे।
अगर आपके घर में गणेश भगवान की मूर्ति ना हो तो आप सुपारी पर कलाई नारा बांधकर गणेश भगवान की तरह स्थापित कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आप अक्षय तृतीया वाले दिन सोना या चांदी खरीद रहे हैं तो वो भी आपको इसी वक्त भगवान माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु को चढ़ा देना चाहिए। पर हर किसी के लिए सोना और चांदी खरीदना संभव नहीं होता है अक्षय तृतीया वाले दिन। तो जो आपके पास पहले के गहने रखे हुए हों, आपके पुराने सोना चांदी जो आप रेगुलरली पहनते हो या जो आपने तिजोरी में रख रखे हों, वो भी निकाल कर आप माता लक्ष्मी को चढ़ा सकते हैं और उनसे प्रार्थना कर सकते हैं कि आपका घर संसार, आपका भंडार भरा रहे। तो पूरी श्रद्धा से, पूरे मन से अक्षय तृतीया वाले दिन आपको माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु की पूजा करनी है। उन्हें स्थायी रूप से अपने घर पर स्थापित होने का आमंत्रण देना है। इसके लिए आपको अपने मुख्य द्वार को बिल्कुल साफ सुथरा करके रखना है। आप चाहें तो अपने मुख्य द्वार पर तोरण बांध सकते हैं, रंगोली बना सकते हैं। अपने मुख्य द्वार को बिल्कुल साफ सुथरा रखें। इसके साथ साथ माता तुलसी की पूजा करना भी अति शुभ माना जाता है। अक्षय तृतीया वाले दिन पूरे वैशाख के महीने में माता लक्ष्मी, भगवान विष्णु और माता तुलसी की पूजा पूरी श्रद्धा से करनी चाहिए। ऐसा करने से आपकी ज़िंदगी से हर तरह के संकटों का नाश होता है। तो आपको तुलसी जी के गमले के सामने भी एक छोटी सी रंगोली ज़रूर बना देनी चाहिए। तुलसी जी के गमले को बिल्कुल साफ सुथरा कर सज्जित कर दें और उसके बाद वहाँ पर एक घी का दीपक जलाएं, जल चढ़ाएं, सिंदूर लगाएं, श्रृंगार का सामान माता लक्ष्मी और तुलसी मैया दोनों को ज़रूर चढ़ाना चाहिए। तो अक्षय तृतीया वाले दिन पूजा पाठ ज़रूर करें, क्योंकि अक्षय तृतीया का दिन केवल सोना खरीदने के लिए नहीं होता। ऐसी मान्यता है कि अक्षय तृतीया के दिन किया गया दान से आपको सौ गुना फल मिलता है। तो अक्षय तृतीया के दिन इस विधि विधान से माता लक्ष्मी, गणेश भगवान और विष्णु भगवान, तुलसी मैया की पूजा अवश्य करें। इसके साथ साथ जो भी आप सोना चांदी, घर, गाड़ी, बर्तन जो भी आप खरीदना चाहें वो सब खरीदें। इस अक्षय तृतीया के दिन किया गया छोटा सा छोटा काम से आपको ज़्यादा से ज़्यादा फल मिलता है। उस दिन किया गया कोई भी काम ज़रूर सफल होता है। माता लक्ष्मी से मेरी यही प्रार्थना है कि वो हर एक का संसार भरे रखें, हर एक के घर में खुशियाँ बनाए रखें, हम सब पर अपनी कृपा ज़रूर बनाए रखें। धन्यवाद। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करिएगा, दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा, कोई परेशान है तो ज़रूर शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। धन्यवाद। राधे राधे।